हेलो फैमिली कैसे हो स्वागत है पोकेट ट्रेनर के एक नए वीडियो में तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम लोग क्या करते हैं ट्रेडिंग करते हैं ट्रेडिंग मतलब क्या पोकेमोन गो में हम एक दूसरे से पोकेमोन को ट्रेडिंग करते हैं ठीके तो इसमें ब रेड तो हमेशा ही चलता है लेकिन रेड में क्या होता है कि मानलों कि आपके पास कोई legendary Pokemon नहीं है लेकिन वो Pokemon आपके दोस्त के पास है और आपके दोस्त के पास एक legendary Pokemon है जो आपके पास नहीं है तो आप लोग क्या करते हो एक दूसरे के साथ Pokemon को exchange करते हो इसको हम trading कहते है तो तो guys वीडियो को अंतक देखो, वीडियो को skip बिल्कुल भी मत करना, चैनल में अगर नहीं हो तो चैनल को guys सब्सक्राइब कर दो, क्या कर रहे हो, सब्सक्राइब कर दो, और बाजू में जो bell notification है, उसमें प्रेस कर दो, और guys वीडियो में आपको like करना है, like करना आप लोग follow कर ले ना भाई को, और अगर कुछ भी पूछना है वहाँ पर पूछ सकते हो, और guys आज आज आपको एक चीज कमेंट में जाके मुझे बताना है, कि आप लोग कौन से country या कौन से state से बिलोंग करते हो, ठीके, अगर इंडिया में रहते हो, तो कौन से state से बिलोंग करते हो अगर बाहर रहते हो, मतलब out of India, तो कौन से country में रहते हो, ये मुझे comment में जाके बताना है, ठीके, तो guys चलो वीडियो को शुरू करते हैं, अभी देखो guys, एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, trading करने के लिए हमें जो specially चाहिए वो है stardust, और आप बहुत ज्यादा करके st stardust कैसे collect कर सकते हो, अगर नहीं जानते हो, तो मुझे comment करके वो भी बता सकते हो, देखते हैं भाई, कोई जुगार तो मैं निकाल लूँगा, ठीके, और guys सबसे जो important है, आप जिस भी player के साथ, मतलब trading कर रहे हो, तो उसके साथ आपका friendship बहुत अच्छा रहना चाहिए, अ अगर आपको नहीं पता कि आप good friend से ultra friend या great friend कैसे बहुत जल्दी increase कर सकते हो, उसके उपर मैंने dedicated, बिल्कुल details के साथ, वीडियो पहले से ही upload कर दिया है, description में आपको link मिल जाएगा, जाके check out कर लेना, okay, तो guys देखो, अभी मैं आपको simply समझाने वाला हूँ, देखो, good friend, ह वो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, मतलब आपका जो discount amount है, वो है 0%, अभी देखो, आपको कितना stardust लगेगा, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, normal and regional Pokemon, जितना भी normal Pokemon से, उनमें क्या होगा, अगर आपके पास, ये ध्यान से समझो, ठीके, अगर आपके पास वो Pokemon, पहले से ह आपने उसको catch करके रखा है, और आपको और भी चाहिए, तो trading कर रहे हो, तब जाके क्या होगा, आपको सिर्फ 100 stardust लगेगा, लेकिन अगर वो Pokemon आपके Pokedex में registered नहीं है, तो आपको वहाँ पर stardust का cost पर जाएगा 20,000, डिफरेंस समझ रहे हो, कहाँ पर अगर आपके पा 20,000, तो गाइस, अभी आते हैं, शाइनी और लेजिनरी Pokemon ट्रेडिंग में, सेम गुट फ्रेंड के साथ कर रहे हो, तो अगर शाइनी और लेजिनरी Pokemon कर रहे हो, अगर वो Pokemon आपके पास Pokedex में registered है, तब जाके आपको stardust लगेगा 20,000, अगर आपके पास वो Pokemon नहीं है, ज्यादा अगर के stardust लगेगा, तो आपको क्या करना है, वो भी मैं आपको बताता हूँ, देखो, अभी आते great friend में, great friend बने में time लगता है 7 days, तो गाइस, यहाँ पर discount आपको लग जाएगा 20% का, ठीके, normal and regional Pokemon में, अगर वो Pokemon आपके पास है, तो stardust लगेगा 80, only 80, और 1000, अगर नहीं है, तो आपको लगेगा 8 लाक stardust, 8 लाक, ठीके, और guys अभी आते ultra friend में, ultra friend में देखो guys, यह चीज़ देख लो, ultra friend बनने में लगता है 30 days, मतलब 1 month, लेकिन, जो discount का amount है, कहाँ पर 0 था, उसके बाद आया 20, यहाँ पर direct हो जाएगा 92%, भाई साब, तो आप पहले आपका जो friendship level है, उसको increase करो, ट्रेडिंग में ध्यान मत दो, friendship level को increase करो, और आप यह कैसे कर सकते हो, उसके उपर मैंने पहले ही कह दिया कि वीडियो upload हो चुका है, आप लोग description में जाओ, चेक आउट कर लो, ठीके, अभी देखो normal and regional Pokemon में, अगर वो Pokemon आपके पास रहा तो only 8, guys only 8 Stardust लगेगा, और अगर नहीं है, तो आपको लगेगा 1600, कोई बात नहीं, 1600 सिर्फ, तो guys अभी आते हैं, shiny and legendary Pokemon में, अगर वो Pokemon आपके पास रहा, तो आपको सिर्फ लगेगा 1600, और अगर वो Pokedex में registered नहीं रहा, तो कोई बात नहीं, आपको लगेगा 800, ठीके, only 800 1000, तो guys मैंने आपको बता दिया, अभी आते हैं, best friend में, जो सबसे तगरा है, सबसे तगरा, ठीके, best friend होने में time लगता है 90 days, और guys इसका जो discount amount है, वो है 96%, ओके, और guys, normal and regional Pokemon के लिए, वो ही सेम लगेगा, only 4 Stardust, मतलब अगर वो register रहा तो, अगर नहीं register रहा, फिर भी कोई बात नहीं, सिर्फ लगेगा 800 Stardust, मतलब 800 Stardust, ओके, अभी आते हैं, shiny and legendary Pokemon में, अगर वो Pokemon registered रहा, तो आपको लगेगा 800 Stardust, और अगर नहीं रहा, तो आपको लगेगा 40,000 Stardust, मतलब 40,000 Stardust, तो guys मैंने आपको बहुत ही अच्छे से explain कर दिया है, तो guys अभी आपका जो काम है, वीडियो में लाइक करो, चैनल में नहीं हो तो subscribe कर दो, और जो घंटी है उसमें प्रेस कर दो, तो चलो मिलते हैं next वीडियो में